हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। आज उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2022 के संबंध में एक महत्वपूर्ण विज्ञप्ति जारी की है, जिसमें सूचित किया जाता है कि कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2022 हेतु प्रकाशित विज्ञापन संख्या A five E three D R junior assistant 2022-23 दिनांक 30 नवंबर 2022 के सापेक्ष अभ्यर्थियों द्वारा प्रस्तुत अभिलेखों के क्रम में निम्नवत अभ्यर्थियों के कनिष्ठ सहायक परीक्षा 2022 में निम्न दावे निरस्त किए जाते हैं। अभ्यर्थियों के कंप्यूटर डिप्लोमा से संबंधित निरस्त किए गए दावे निम्न प्रकार से हैं। तो यहाँ पर अनुक्रमांक दिए गए हैं और अभ्यर्थियों के नाम और निरस्त करने का दावा जो किया गया था, तो ये यहाँ पे सबका विवरण आज आयोग द्वारा अपने नोटिफिकेशन में क्लियर किया गया है। तो देखते हैं यहाँ पे पहला है हिमांशु असवाल अभ्यर्थी द्वारा प्रस्तुत अभिलेख कंप्यूटर डिप्लोमा न होने के कारण इनका दावा निरस्त कर दिया गया है। तो इनके पास कंप्यूटर में डिप्लोमा नहीं था और इसलिए कनिष्ठ सहायक भर्ती में इनका जो प्रत्यावेदन था इसको निरस्त कर दिया गया है। मनोज सिंह मेहरा इनके द्वारा भी कंप्यूटर अभिलेख उपलब्ध न होने का दावा निरस्त किया गया। तो सभी कैंडिडेट हैं इनके द्वारा यहाँ पे जो प्रस्तुत अभिलेख कंप्यूटर डिप्लोमा का दावा किया गया था फॉर्म भरते समय, तो इनके पास ये अभिलेख कंप्यूटर अभिलेख कंप्यूटर डिप्लोमा का सर्टिफिकेट न होने के कारण इनके जो अभ्यर्थन थे इनको निरस्त कर दिया गया है। तो यहाँ पे सभी कैंडिडेट देख सकते हैं कंप्यूटर डिप्लोमा न होने के कारण इनका जो जो दावा था ये निरस्त कर दिया गया है। तो ये टोटल इसमें 76 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके पास कंप्यूटर से अभिलेख कंप्यूटर डिप्लोमा न होने के कारण दावा निरस्त कर दिया गया है। सेकंड है निम्नलिखित अभ्यर्थियों के निम्न दावे निरस्त किए गए हैं और जो निरस्त जो सेकंड है हिमांशु उप्रेती स्नातक उपाधि उपलब्ध न होने के कारण स्नातक का दावा इनका निरस्त कर दिया गया है। तो ये यहाँ पे आयोग द्वारा आज अपनी वेबसाइट पे ये विज्ञप्ति जारी की गई है और सभी कैंडिडेट यहाँ पे देख सकते हैं total thirty eight candidate thirty eight plus seventy six candidate का जो ये दावे थे ये निरस्त कर दिए गए हैं। तो ये अपडेट थी आज की उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की महत्वपूर्ण अपडेट कनिष्ठ सहायक भर्ती के संबंध में। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो और जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। नमस्कार। जो चैनल पर नए चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाय।